हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। एंड आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं GSTR 3B के अंदर एक बहुत ही बड़ा चेंज हो गया है। जनवरी मंथ की जब आप GSTR 3B file करेंगे तो आपको ध्यान रखनी है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और क्यों ये चेंज किया गया है वो भी डिस्कस करेंगे, क्या बड़ा चेंज आया है GSTR 3B में, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। विदाउट एनी फर्दर do सीधे स्क्रीन पर चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सो गाइस आ चुके हैं स्क्रीन पर, चलिए समझते हैं सबसे पहले क्या GSTR 3B के अंदर चेंज आया है, उसके बाद बताऊंगा आपको कि क्यों ये चेंज आया है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी समझना कि क्यों ये चेंज GSTR 3B के अंदर आया है। तो GSTR 3B के टेबल नंबर 4 एलिजिबल ITC के अंदर हम अपना ITC क्लेम करते हैं। नाउ यहां पर ऑल अदर ITC के अंदर बाय the way जो टेबल है ये हमारी ऑटो पॉपुलेट होकर के आती है on the basis of GSTR 2B। तो ऑल अदर ITC जो आपको दिख रहा होगा A5 के अंदर ऑल अदर ITC में जितना भी आपका ITC है वो 2B से ट्रांसफर होकर के आ जाता है। ना उसके रिस्पेक्ट में ये जो ITC आपका यहाँ पर आया, इसके रिस्पेक्ट में जो भी डेबिट नोट और क्रेडिट नोट होते हैं अभी तक वो कहाँ आते हैं, वो अदर्स के अंदर आपके ऑटो पॉपुलेट होकर के आ जाते हैं। अदर्स के अंदर यहाँ पे जो मान लीजिए परचेज आपने रिटर्न कर दी तो उसके रिस्पेक्ट में जो क्रेडिट नोट डाला होगा आपके सप्लायर ने, वो आपका यहां पर ऑटोमेटिकली अदर्स के अंदर जाकर के माइनस हो जाता था। तो इसमें से ये माइनस होकर के आपका नेट ITC यहां पर आ जाता था। इस तरीके से ये काम पूरा होता था। अब सबसे पहले समझो इसकी वजह से दिक्कत क्या आती थी। वैसे तो सर net ITC तो वही आएगा, एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास जो इनपुट आया एक लाख रुपए का इनपुट आया, एक लाख रुपए में से ट्वेंटी थाउजेंड का जो है मैंने परचेज रिटर्न कर दी, ट्वेंटी थाउजेंड का ITC की वैल्यू थी वो, ठीक है। सो वन लाख का आईजीएसटी था, वन लाख में से ट्वेंटी थाउजेंड अदर्स में मेरा माइनस हो जाएगा, net ITC तो एट्टी थाउजेंड ही आएगा, ठीक है, net ITC एट्टी थाउजेंड आएगा। अब चेंज क्या किया गया उसको समझो। अब जो है आपका जो ऑटो पॉपुलेट जो भी परचेज रिटर्न के रिस्पेक्ट में डेबिट नोट और क्रेडिट नोट होगा वो आपका टेबल ये जो फाइव पॉइंट नंबर फाइव आपको दिख रहा है इसके अंदर ही एडजस्ट हो जाएगा। तो इससे होगा क्या, इससे यहां पर जो वैल्यू आएगी, तो हम अपने एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। एट्टी थाउजेंड का हमारा ITC था, वन लाख की हमने परचेज की, ट्वेंटी थाउजेंड का जो ITC था वो उसमें से रिवर्स हो गया। मैं खाली ITC की बात यहां पे कर रहा हूं, ठीक है। सो वन लाख में से ट्वेंटी थाउजेंड माइनस होकर यहां पर नेट वैल्यू आएगी आपकी वो वाली एटी थाउजेंड रुपीज की। सर पहले भी तो ऐसे ही होता था, पहले हम एक लाख यहां डालते थे, पहले ऐसे होता था, देखो एक इस तरीके से होता था और अदर्स में हमारा ट्वेंटी थाउजेंड ये ऑटोमेटिकली आता था, GSTR 2B के बेसिस पे ऑटो पॉपुलेट होकर के आ जाता था। सर अब आप बोल रहे हो कि इसको हमने चेंज करके क्या कर दिया, इसको चेंज करके ये कर दिया कि इसके रिस्पेक्ट में परचेज रिटर्न के रिस्पेक्ट में जो भी आपका डेबिट नोट क्रेडिट नोट है सो वो आपका यहां पर इसमें से माइनस होकर के यहां पर नेट वैल्यू आ जाएगी। सर नेट अवेलेबल में तो कोई चेंज हुआ ही नहीं, पहले भी नेट अवेलेबल मेरा 80,000 था, अभी भी मेरा नेट अवेलेबल 80,000 है। तो सर ये जो चेंज किया गया, इस चेंज का क्या रीजन है, क्यों ये चेंज किया गया? तो क्या चेंज किया ये तो आप समझ गए कि अब आपका इस तरीके से आएगा। अगर आपका परचेज के रिस्पेक्ट में कोई डेबिट नोट क्रेडिट नोट है तो वो आपका ऑल अदर आईटीसी इस वाले टेबल के अंदर ही, इस वाले पॉइंट के अंदर ही वो एडजस्ट होकर के नेट वैल्यू यहां पर आएगी। लेकिन सर इससे फर्क क्या पड़ा भाई, नेट आईटीसी तो मेरा पहले भी 80,000 था, नेट आईटीसी मेरा अभी भी 80,000 है। अब सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाने जा रहा हूं कि इससे क्या फर्क पड़ने वाला है। आपको समझना पड़ेगा सबसे पहले GSTR 9। GSTR 9 की अगर मेरी वीडियो नहीं देखी तो हमारा practical course in GST, ITR and TDS है, जहां पर हम कवर करते हैं डिटेल में किस तरीके से आपको GSTR 9, 9C file करनी होती है, उसके प्रैक्टिकल इश्यूज, प्रैक्टिकल चैलेंजेस, बहुत सारी चीजें वहां पर मैंने डिस्कस की हुई हैं। आपको एक बार GSTR 9 के कुछ पॉइंट्स मैं दिखाता हूं। सबसे पहले GSTR 9 आपको यहां पर समझना बहुत जरूरी है। GSTR 9 की specially table number 6, detail of ITC avail during the year, detail of ITC avail during the year. यहां पे आपको GSTR 9 की टेबल 6 और टेबल 8 दोनों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। टेबल नंबर 6 के अंदर हमारा आता है total amount of input tax credit avail through form number GSTR 3B। इसको ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से। Total amount of input tax credit avail through form GSTR 3B, sum total of 4A, इसको ध्यान से पढ़िएगा, sum total of 4A of form GSTR 3B। इसका मतलब क्या हुआ, ये ऑटो पॉपुलेट होकर के फिगर आती है आपके GSTR 3B से। पूरे साल में जितना भी आपने आईटीसी क्लेम किया टेबल 4 के अंदर वो आपका यहां पे आ जाता है। लेकिन यहां पर जो वैल्यू आती है वो आती है 4A से, 4A से यहां पर वैल्यू आती है। इधर आइए, 4A, 4A all other ITC आपका वहां पर आ जाएगा। लेकिन अभी तक क्या होता है ना, यहां पर हमको एक बहुत बड़ा चैलेंज फेस करने के लिए मिलता है। मैं बताता हूं क्या चैलेंज आता है। मैंने अपनी GSTR 9 की वीडियो में इसको डिटेल में आपको समझाया भी हुआ है। मैंने स्पेशली एक वीडियो बनाई है टेबल 6 और टेबल 8 में जो डिफरेंस आता है उसको कैसे क्लियर किया जाता है। अगर आपने देखी हो, वैसे वो यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, कोर्स में भी अवेलेबल है, बहुत डिटेल में मैंने आपको वो चीज़ समझाई हुई है। ध्यान से समझिए दिक्कत क्या आती है। यहां पर हमको इसका बाइफर्केशन देना होता है पूरे ईयर में। जैसे ये एक एग्जांपल लीजिए, 53,324 का मैंने आईजीएसटी क्लेम किया, उसका मुझको बाइफर्केशन देना है, उसका मुझको बाइफर्केशन देना है। तो अगर यहां पर कोई परचेज रिटर्न मैंने की है, कोई परचेज रिटर्न मैंने की है, वो मेरा ए के अंदर कंसीडर नहीं किया जाता। ये पॉइंट नंबर ए देख रहे हैं आप, टेबल 6 का जो पॉइंट नंबर ए है, इसके अंदर वो चीज कंसीडर ही नहीं की जाती है। और यहां पर जो मेरा आईटीसी दिखाया जाता है वो ग्रॉस आईटीसी दिखाया जाता है। मेरे पॉइंट्स को नोट करना, Four A, table number four A देखो, फोर ए मतलब ये वाला जो है ITC अवेलेबल, ITC अवेलेबल यहां पर दिखाया जाता है। यानी जो परचेज रिटर्न का डेबिट नोट क्रेडिट नोट आता है वो ऑटो पॉपुलेट होकर के आ रहा है अदर्स के अंदर, लेकिन आपको जो GSTR 9 में शो करना है वो ITC अवेलेबल शो करना होता है। नाउ दिक्कत ये है कि यहां पर सर हम इसी का बाइफर्केशन दे दें तो कैसा रहेगा, तो आपको टेबल 8 में दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि अगर आप 53,000 ये जो टोटल अमाउंट है इसका अगर ब्रेकअप दोगे, फोर ए का ब्रेकअप दोगे, तो आपको मान लीजिए डेबिट नोट क्रेडिट नोट जो थे परचेज के रिस्पेक्ट में उसको तो आपने कंसीडर ही नहीं किया, टेबल फोर ए में वो आए नहीं ना, क्योंकि यहां पर ए देखोगे ना, ए वाले पॉइंट के अंदर ये वाला पॉइंट net ITC अवेलेबल होता तो काम बहुत इजी हो जाता, लेकिन यहां पर लिखा हुआ है four A of GSTR 3B, तो फोर ए के अंदर जो हमारा परचेज के रिस्पेक्ट में परचेज के रिस्पेक्ट में debit note credit note issue है वो तो कंसीडर ही नहीं हो पाए, जिसकी वजह से यहां पर हमको बाइफर्केशन जब देना होता है, मैंने आपको अपनी वीडियो में क्लियरली बताया था आपको बाइफर्केशन नेट करके ही देना है, ग्रॉस पे नहीं देना, नेट करके परचेज रिटर्न माइनस करके जितना आईटीसी आपका बनता है उस आईटीसी का बाइफर्केशन आप यहां पर दोगे पॉइंट नंबर बी और इसके नीचे जो पॉइंट्स आते हैं उनके अंदर, जिससे आपका टेबल 8 के अंदर डिफरेंस नहीं आएगा, जिससे आपका टेबल 8 में डिफरेंस नहीं आएगा। और टेबल 6 में अगर डिफरेंस आता है उसको आप, अगर आपके पास नोटिस आता है तो आप जस्टिफाई कर सकते हो कि हमारा जो है परचेज रिटर्न हो गया था जिसकी वजह से वो डिफरेंस आया था। तो ये एक टेक्निकल इशू आ रहा था, ये एक टेक्निकल चैलेंज आ रहा था। अगर आपने GSTR 9 फाइल की है तो आपको पता होगा कि ये इशू हमारा टेबल 6 के अंदर आता है। टेबल 6 में यहां पर जो वैल्यू आती है वो फोर ए से आती है और फोर ए में फोर ए में अभी तक क्या होता है, फोर ए में ऑल अदर आईटीसी में माइनस नहीं होता जो क्रेडिट नोट डेबिट नोट है परचेज के रिस्पेक्ट में। लेकिन अब जनवरी 2023 से गवर्नमेंट ने बोला, जनवरी 23 से गवर्नमेंट ने बोला कि अब जो परचेज के रिस्पेक्ट में रिटर्न हो रही है, परचेज के रिस्पेक्ट में जो debit note credit note issue किए जा रहे हैं वो आपके एडजस्ट होंगे पॉइंट नंबर 5 के अंदर, ऑल अदर आईटीसी के अंदर ही वो चीज यहां पर आपकी एडजस्ट कर दी जाएगी। बोलिए आपको समझ में आया नहीं आया? इसका मतलब सर net ITC अवेलेबल तो मेरा दोनों ही केस में 80,000 रहेगा, लेकिन अगर आपने यहां पर 80,000 देखिए ये जो अभी अपडेट आया है जनवरी 23 से, ये अपडेट की वजह से आपकी GSTR 9 कितनी सहूलियत होने वाली है आपके लिए, क्योंकि GSTR 9 में भी अब आपका यहां पर 80,000 आएगा और बाइफर्केशन आपको नेट का देना होता है और नेट आपका 80,000 ही है। इस वजह से जो है GSTR 9 में भी आपका रिकंसिलेशन इजी हो जाएगा। टेबल नंबर 6 का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट थी, बहुत बारीकी से मैंने आपको चीज़ें समझाई हैं। खाली अपडेट बताने के लिए मैं 2 मिनट में अपडेट बता सकता था, लेकिन उस अपडेट का रीज़न क्या है जिससे आपकी GSTR 9 की टेबल 6 के अंदर जो डिफरेंस आता है वो डिफरेंस ना आए, इस वजह से यहां पर अब आपका net ITC आएगा डेबिट नोट और क्रेडिट नोट के रिस्पेक्ट में जो है उसकी एडजस्टमेंट आपकी यहीं पर हो जाएंगी। इंपॉर्टेंट अपडेट थी, समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगी आपके GSTR 9 filing को भी, इसीलिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। अपने कलीग्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियो को और जनवरी मंथ में ध्यान रखिएगा इस तरीके से आपको जो है यहाँ पर काम करना है। Thank you so much guys, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल सब्सक्राइब कर लिया करो। And thank you so much for joining today session. Have a great time, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.